नालंदा के रहुई थानाक्षेत्र के पुन्हागाओं में रविवार की शाम बदमाशों ने घर में घुसकर युवक को गोली मार दी। 23 वर्षिय जखमी मधुसूदन चौधरी को इलाज के लिए सदर अस्पताल लाया गया। यहां से बहतर इलाज के लिए हायर सेंटर रेफर कर दिया गया है। घटना का कारण पूर्व का विवाद बताया जा रहा है। परिजनों ने बताया कि चार महीना पहले गोतिया के लोगों से विवाद हुआ था। रविवार को युवक बाहर से घर जा रहा था। तभी घात लगाए बदमाशों ने उसे गोली मार दी। गोली युवक की कमर में लगी है। ग्रामीनों की मदद से उसे इलाज के लिए सदर अस्पताल लाया गया। जहां से बहतर इलाज के लिए उसे रेफर कर दिया गया है। रहूई ठाना ध्यक्ष नंदन कुमार सिह ने बताया कि मामले की जाच की जा रही है। पूर्व के विवाद में गोली मारने का आरोप लग रहा है। पुलिस पूरे मामले की जाच में जुट गई हैं। आजरे dale पाला आजपना हगा है जी्क्ती टोसरी में आज़ा हमारे काई होुरहा फ़ना आ तुन भी में तुन आजबना है अपरसे मा रहा है आजपना मारें जीदेमने जीदेवत रह रह सुन हाखवा है बाइस भाई से जा रहा है जा लख जा लखिए है घारेन बाई सब्जादा लखर ला है घृतिनी घष्टारा भॉल को लिए मार करका है तो कोन हो भाईस भाई मारे आपने की नहीं आ है हां हां हम इसलिग देरिया झाल झाल झाल